अच्छा तो अब ये बताइए, क्या आपको याद है कि हमने पढ़ा था कि त्रिघाती बहुपद के अधिक से अधिक तीन शून्यक हो सकते हैं? लेकिन अगर आपको केवल एक शून्यक दिया है तो क्या आप बाकी दो शून्यक निकाल सकते हैं? चलिए इस सवाल का जवाब एक उदाहरण की मदद से पता लगाते हैं। हमें px बराबर x cube minus two x square minus x plus two एक त्रिघाती बहुपद दिया हुआ है और x बराबर वन इसका एक शून्यक दिया है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि x minus one P x का गुणनखंड होगा। अब px के बाकी दो शून्यक निकालने के लिए हम px को x minus one से भाग देंगे। अब यहाँ से हम देख सकते हैं कि भागफल का पहला पद x square मिला। आगे भाग करने पर हमें नया भाज्य मिल जाएगा। अब हमने भागफल के दूसरे पद निकाला तो हमें माइनस एक्स मिला। आगे फिर भाग करने पर हमें minus two x plus two मिलता है। अब हमने भागफल का तीसरा पद निकाला तो हमें माइनस टू मिला। आगे भाग करने पर हमें शेषफल शून्य मिल जाता है और भागफल x square minus x minus two मिल जाता है। अब हम मध्य पद को विभक्त करके भागफल के गुणनखंड करेंगे, जिससे हमें x minus two into x plus one मिलता है। अब हम त्रिघात बहुपद को x minus one into x minus two into x plus one के गुणनखंड के रूप में लिख सकते हैं, जहाँ से हमें वन, टू और माइनस वन त्रिघात बहुपद के शून्यक मिल जाएँगे। इसी प्रकार अगर हम किसी त्रिघाती बहुपद का एक शून्यक दिया है और हम बाकी के दो शून्यक ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ से हमने बहुपद का विभाजन देख लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं।